कि वेलकम तो लाइक क्लास तो भी एक्सरसाइज बढ़ने थेपन क्लास 11 में एक्सरसाइज 13.1 13.1 कम्लीट होगी जी 13.2 में कुछ फलनों के आपने आउकलन देखे तो आउकलन में आगे बढ़ते हैं हम कुछ फोर्मल है हमारे पास की फलनों का आउकलन की प्रकार किया जाता है कि यह है आउकलन के सुत्र में हैं सबसे पहले जिदे को आउकलन के लिए डी अपॉन डी एक्स पतब एक्स के साब एक्स किसी भी फलन का उकलन अब फलन बहुत सारे हो सकते हैं कुछ भी होसकते जैसे एक फलन है एक्स की पावर एड का बान कोई भी प्राकत संख्या पूर्णा संख्या हो सकती है इसका आउकलन होगा एड इंटू एक्स की पावर एड माइनस माइनस मान कोई भी पूर्णा संख्या माइनस से लेगे प्लस अनन तर कु यह दिए कोई अचर फलन है जैसे कोई संक्या हुई ए भी सीडी शिरा अगर कोई भी मानुआ अचर बानुआ उसका अवकरन होगा जीरू ठीक है नमबर तीर तिरकोडवितिय फलन देखते हैं जैसे साइड एक्स का अवकरन होता है कोस एक्स नमबर चार दी अपॉन दी एक्स कोस एक्स का उकरन होता है माइनस का साइड एक्स साइड एक्स का तो कोस एक्स होगा और कोस एक्स का माइनस का साइड एक्स दी अपॉन दी एक्स एन एक्स एन एक्स का उकरन होता है सेक स्क्वार एक्स d upon dx cortex इसका होगा minus का cosec square x साथ d upon dx sec x sec x का उतल होता है sec x into tet x d upon dx cosec x cosec x का होगा minus cosec x into my cortex ये तो थे कुछ तिरकोड भी थी है उसके बाद है अपने पास इसे d upon dx e की पावर x e की पावर x का उकलन होगा e की पावर x d upon dx log x log x का उकलन होता है एक बटे x उसके बाद बाद आती है दो फलनों का योग और गुड़ा के तो पीछे पढ़ी लिया था आपने जैसे d upon dx यू इंटू वी दो फलन गुड़ा के रूप में हो तो यू को पहले आगे रख लिया जाता है वी का उकलन हो जाएगा वी को आगे रख लिया और यू का अपकलन हो जाएगा फिर बात आती है दो फलन गुड़ा के रूप में हो यू अपोन वी यू और वी एक्स के फलन होंगे भी सबसे पहली बात क्या है यू और वी एक्स के ही फलन होने चाहिए तो वी को ऐसे कैसे रखा d u upon dx माइनस u को ऐसे कैसे कैसे रखा d v upon dx d t v square तो यह तो थे कुछ आउकलन के सूत्र इसके बाद बात आती है इसके बाद आती है इसके बाद आती है प्रति लोग के फंक्शन है उनके आउकलन और यह वही आपको उतागने है इन्हीं के बेस पर आगए एक्सराइज में कुछन होंगे और यह जो है ट्राइज में विकावाईगे सभी फॉर्मिले यह की यही कावाईए ब्ल आप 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 झाल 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 परतिलों फलनों के आउकलज d upon dx sin inverse x sin inverse x का उकलन होगा 1 upon under root 1 minus x square d upon dx cos inverse x cos inverse x का उकलन होगा minus 1 upon 1 minus x square का under root d upon dx tan inverse x tan inverse x का 1 upon 1 plus x square d upon dx cot inverse x minus का 1 upon 1 plus में x square उसके पाद बात आते हैं second inverse x के पाद आते हैं 1 upon x into under root x square minus 1 d upon dx cos inverse x का उकलन होगा minus 1 upon x into under root x square minus 1 तो यह थे कुछ फरलों के आउकलन और इन ही फॉर्मूलों के अधार पर अपने को कृष्टन सौल करना है आगे अब आपकरते हैं कृष्टन की तो यह आउकलन के फॉर्मूले जर्यों है 12 तक आचुक है आपके 12 क्लास के जब सवाल है इन ही फॉर्मूलों के अधारत पर होंगे अधारत फॉर्मूलों के लוא रख्ब़ने ही जब सुआ जैसे कुस्क्षिशन है एक्जाम्पल के दूर मैं समझाता हूँ हमने एक फॉर्मल लिखवाया था डी अपॉर्ट डी एक्स एक्स की पावर एक्स की पावर एक्स की पावर एक्स की पावर दैबस चेवर आपको देदिया एक्स की पावर 10 कि D y एक्स वराबर क्या होगा और एक्स की पावर एक्स की पावर और आपको कुष्टिन को सोल करना है इसी प्रिटाल के सवाल होंगे जैसे कि यह भाई बराबर आपके पाद है 3X स्क्वाइर प्लस में 2X में बंद इसका आपको एकस आपक्स आउकलन ग्याद करना हो तो आप इसको लिखोगे डिवाइपोंड डी i2-1 के साफ एक्स औॉकरन करने पर एक्स के 17 आऊ करने पर क मैंत साफ एक्स और जाएप्स करने पर तुभिन 16 डी वाई डी एक्स लगा दिया पूरे फरन को लिखा थीएक्स एस्कॉयर दो आपको बताया था दो से जादा योग के रूम में उनका हो जाता है तो लिए अपोंडी एक सबसे पहले कि या ती एक्स स्क्वार का इपोंडी एक्स पिर किया डो एक्स का इपोंडी एक्स फिर किया वन का तीन तो अचर संक्या इस पर आउकलन का कोई परभाव नहीं पड़ेगा तीन को आप बहार ले सकते हो ऐसे इसके गुड़ाओं में दी अपोंड डी एक्स अंदर बचा एक्स प्लस डी अपोंड डी एक अगर बहार लेते तो भी वही बात है एक तो क्या अच्छा रासी है ठीक है एक्स की पावर एंड का उकलन क्या होगा एंड एक्स की पावर एंड माइनस वन तो भी एक्स की पावर दो है तो कितना हो जाएगा दो एक्स की पावर दो माइनस एक ठीक है दो ऐसे क्या से एक्स की पावर एक को आप रिखोगे एक इंटू एक्स की पावर एक माइनस एक तो यह था डी वाई अपोन दी एक्स इसको आप डीवाई इसको आप डीएक्स कह सकते हो एफ डैस भी भोल सकते हो अब जैसे मुख्के सबादेख ते हैं हुए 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 है अब आप आप कि अब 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 तेरा पुएंटों कि शुशन नमर चार ता हुआ था कि शुशन नमर पाथ से लेखते हैं हुई अब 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 प्लस इसके लिए आपको सिद्ध करना है अब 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 प्लस से लगा एक में अब अब हुई एक की पावर एक सब्सक्राइब कि तरह आया तो यह ले लिए आपने समीह कर नंबर एक उसके बाद आरेचस में आपको चाहिए था जीरोगा यहां जहाँ एक से यामावा में आपको क्या रखणा है जीरोगे तो जीरो की पावर अधार से से लगाकर जीरो प्रस में वन कि एफ डैस जीरो का मान होगा यह सभी पद हो जाए कि जीरो यहां आएगा ओल्ली एक समीकर नंबर दो तो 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 सीठा सी रख लिए एफ डैस वन का मान सो आना चीए तो आपने लिए आरेंच एस आरेंच जो है वह है अबेश हंड्रेड एफ डैस जीरो इस फिर्ट भी ठीक है अपनी जगेर इंट जीरो का मान समीकर नंद दो से वह समीकर नंद दो से किटना ओजाएगा सो जहां का एफ यह आप जिस पर आप पालबर आगया वहीं को अतरा आप सकते हो एफ डैस वंदा का मान हंडर्ड एफ ड तो देखो आउकल का सुत्तर कहां पे टाप आया एक्स की पावर एद का उकरन किस प्रकार से होगा वो ठीक है तो इस तरह किसे आपको कुछन सौल करने हैं यह नौट करेंगे सभी नौट हूप में कि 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 क क क क क क क झाल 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 नेक्स्ट एक किशन और देखते हैं भई किशन नमबर 7 किनी अचरों A और B के लिए आपके पास FX कोई फरन है A और B जहां पर क्या दिये हैं आपको अचर जहां अचर है तो वे इसका उकलन आप दो प्रकार से करते हो दोनों प्रकार से करके दिखाएंगे सबसे पहले तो आपने एक्स माइदस ए दो फञान जो है वो मुटिप्लाई के रूप में है एक सुत्तर बताया था कि दी अपूंट डी एक्स यूवी दो फञान दो गुडाल लोग में हो तो इसका होता है यू को बाहा लग गया डीवी अपॉन डीएक्स वी को बाहा लग दिया डीव अपॉन डीएक्स इस प्रकाल से करते हैं तो आप एक्स के साफिक्स आउकलन करने पर डिफ्रेंशेशन विद रेस्पेक्ट टू एक्स लिख सकते हूं डीडबलू डीएक्स यहां तो हो गया एक्स डीएपोटट डीएक्स चैजाहाcano से माइनस यू और भी medio रहा के रुप में है हैं यहां आनने लिग लिए v- x को बार यहां ऐक्स माइनस एक को रख दिया बाहर आउकरन किसका किया एक्स माइनस बी का फिर एक्स माइनस बी को बाहर रख दिया आउकरन किसका किया एक्स माइनस एक का एक्स ठीक है एक्स माइनस ए भी ठीक है अधर को इसका आउकरन करने के लिए आप अलग अलग कर सकते हो एक बार X का करोंगा तो X का X के साब एक होता है DX by DX अचर का उकरन होगा 0 प्लस X-B ऐसे कैसे अब वही बात X का उकरन 1 और इस अचर का 0 X-A को X सक्मा करोंगा च्रिप्त आएगा X-A प्लस X-B को X सक्मा करोंगे X-B F-X बनावर होगे आपके पास X और X 2X माइनस A और माइनस का B ये तो तरीका था है एक फॉर्मुले से कि दो फ़लन जो है और गुणा के रुपने हैं और दोनों का उकलर इस फॉर्मुले से किस प्रकार होगा और ये वैसे सोल भी हो रहा है कि X-A, X-B को आप आपस में मल्किप्लाई कर सकते हो जैसे वेकल्पिक मिदी है ये दूसरे प्रकार से भी हो सकता है F-X बनावर आपके पास हो गया X-A, X-B आम इसको गुडायकरो, X को X से क्या तो X, X को B से क्या तो X को X से क्या तो X B तोuck k au differentiation with respect to x एकस के Lots करों होता है अलग अलग आप करते हो अचर नासी बाहर है तो किसका करोगे सिर्फ एक्स का अचर नासी बाहर है तो किसका करोगे सिर्फ एक्स का ये दोनों ही अचर हैं भी अपने पास अचर का खाली क्या हो जाएगा जीरो एक्स स्क्वार का होता है टू एक्स टू आगया आगया जिसकी पावर एक हो जाएगी माइनस का यह हो गया A इसका बाद एक होगा B, X का X के साब X एक, प्लस में 0 F डैस X का बाद आया 2X माइनस A माइनस का B देखो कि यह उपर वाले की जैसा है या नही है 2X माइनस A माइनस का B 2X माइनस A माइनस B तो भाई यह दो को कुछ फॉर्मुले थे फॉर्मुले पर अधारित कुछ कुछ थे और इन ही फॉर्मुलों के अधार पर जैसे कुछन नम्मर 7 बाकि के 7 जो है उसमें यू अपोर वी के रूप में है दो फलन भागपल के रूप में हो तो उनका उत्रलं किस प्रकार से किया जाता है और तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अगली वीडियो के साथ तो थैंक्यू गाइस